अंधिकार को क्यों अधिकारे अच्छा है एक दीब जलाए जीब से जीब जलता ही रहेगा सीखा है जो सब को सिखाए वयम पड़े औरों को पढ़ाए अपना जीवन सभल बनाए अंधिकार को क्यों धिकारे अच्छा है एक दीब जलाए अंधिकार को क्यों धिकारे अच्छा है अच्छा है अच्छा है दीब जलाए अच्छा है अच्छा है अच्छा कारेक्रम के अंतरगत हमारे जो प्रतिभागी है वे निरक्षर्टों हैं पर अज्ञानी नहीं जीवन के अनुभवों ने उन्हें बहुत को सिखाया है अपने अपने छेत्र में वे अनुभवी हैं उनकी अपनी प्रतिष्ठा है अपना व्यक्तित्व है अपना मान सम्मान उन्हें उतना ही प्यारा है जितना किसी पढ़े लिखे व्यक्तिको अपने संपर्क में आई समझते हैं पर अंतर इतना है कि वे पढ़लित नहीं सकते चलने की ताकत उनमें है पर उन्हें सही रहा दिखाने वाला चाहिए उनकी इक शाय तो हैं पर सोई हुई उन्हें जगाने वाला चाहिए इसी जटिल कारेको करने का पूरा उत्तरदाइप्व हमारे अनुदेशिकों का है आज हम पहला अक्षर आप लोगों का सिठाए रहे हैं देखो कि यह गा गा से गडरी यहां देखें आप लोग यह बना हुआ है गडरी जिसमें पानी भरा जाता है और दूसरा अक्षर है यह हा विछविश पीर यह आप लोग अदरते द जाते घर सब्सक्राइबया यह सनी अपलम जो हो है यकलिक अ दीक हो कुछी सच्ट करिया आप लोग यह बनस हूं कि को देखो यह बना नाया आका है यूंस this देखो दनिराम भाईया आप इनक्षों को जानते तो हो लेकिल लिखना और पढ़ना नहीं जानते हो पहले इनक्षों को पहचानना सीफों फिर आप सीफ पाएंगे कि का कैसे लिखा जाता है यह अच्छा तो आप सब लोग किसान हो किसान शब से तो आप लोग पर्चित हो गए ना तब हम आपको किसान शब लखना सिखार है पहले इसको मिटा दे हुआ हाँ का में छोटी इके मात्रा की यह हो गया सा में आके मात्रा कि यह ना कि इसाज अब ठीक अधर है रहा है आप लोग का हाँ तो इसको देख देख करके आप लोग लिखिए लिखो भी आलिखो कि रोणों की मानसिक्ता समझे बगयर उन्हें पढ़ाना बेकार है उनके पास अपने अन्वों हैं वे बोल सकते हैं पर लिख पढ़ नहीं सकते इसके लिए हमें उन्हें अक्षर ग्यान देना होगा और अक्षर ग्यान देने के लिए हमें नए तरीके धूनने होंगे आईए गबाल मिया, यहां तश्रीव लाइए लिखे पपीता देखे, देखा न एकबाल मिया, आज फिर आपने गलब लिख दिया, अच्छा आप बैठी अपनी लिखे, आप लिखे, देखे आप कैसा लिखते है अच्छा आप बैठी अरे उबाल भीया, क्यों नराज होते हैं भै मेनत करिएगा, तो धिरे दिरे आप भी लिखना पढ़ना सीख जाएगा अच्छा मागे बढ़ते हैं अलो देशक जी, जरह सुनिये तो जी, नमस्कार नमस्कार, क्या आप बता सकते हैं, आपके केंदर में कैसे प्रतिभागी आते हैं जी अधिकतर प्रतिभागयों के उम्र यही 22-26 साल के बीच में जिन में से तीन तो तीस या पैंतीस साल के हैं और हमारे सारे प्रतिभागयों में से दस किसान है, पांच खेतियर मजदूर है और दो बढ़ई है, एक लोहार है बाकि तीन चाल लोग हैं, उन्हें जब काम मिलता है तो मजदूरी दरदर कर लेते हैं अच्छा, तो प्रतिभागयों को समझने का आपका नजरिया यही है जी और हो भी क्या सकता है प्रतिभागयों को समझने के लिए उनकी उम्र, उनका परिवार, आर्थिक और सामाजिक इस्तर ही काफी नहीं है अच्छा तो आप ही बताईए, हमें क्या करना चाहिए उनकी मानसिक स्थिती देखनी चाहिए जी मैं समझा नहीं है हर प्रतिभागी की मानसिक स्थिती अलग-अलग है अब इद्बाल भाई को ही ले लो वे पढ़ने में कमजोर हैं इसलिए अपने सामने किसी की तारिफ सह नहीं पाते नत्तु सिंग और भोला राम जिने आप कुछ भी कह दो वे बुरा नहीं मानेंगे धनी राम जो पढ़ने के लिए उच्छुक तो है पर इस धंक से वे पढ़ना नहीं चाहता राम लखन पढ़ने में तेज है तुसे थोड़ा सा सहारा चाहिए जी, मैं आपकी बास समझ गया अनुदेशक को चाहिए कि वे प्रतिभाग्यों की गिंती ना करें उनकी उम्र वैवसाय को देखते हुए उनके व्यक्तित्व को पहचाने हर प्रतिभागी की मानसिक्ता को समझ कर पढ़ने लिखने में उनकी रुची को इस्थिर बनाय रखने का प्रयत्न करें तभी तो वे अपना विकास कर सकेंगे अच्छा यो बताओ पद्मा ये तुमका हिया दिखाई का देख कुईया के आसपास हमका तो यहां गद्धा पानी और गंदगी दिखाई देथ है और तुमनों यहां जनती हो कि यहां पानी धीरे धीरे जमिन के भीतर जात है और वहां पानी कुमा कमा आवद है काहे नहीं जाने थैन यू तो हम सभी लोग जनती हैं तो यहाँ जनती हुई हो कि यहाँ गंदा पानी हम सब जनी पीतो हैं और यही गंदे पानी मा छोटे छोटे रोख के किटाड़ू रहा थे अच्छा हम दी विमारी का जड़ यह पानी आए और जो यह पानी भरा रहा देए थे हम लोग तो इमार मच्छार भी हो जाते हैं यू तो हम हो जानी थे मगर हम लोग कबो सोचबे नहीं भैं लेकिन अब हमका इधा ज्यान देख पड़ी कि हम इक गंदगी का कैसे दूर करी हम लोगन का चाही यहां कुईया पर कपड़ा न धोई के कहीं और चलके धोई लेई हम लोगन का चाही कि पानी यहां न भर देए वही के लिए एक नाली बना ले अई जो गड़ा है इक गड़न का मिट्टी से ने पाट देए देखा आपने प्रतिभागियों को समझाने का यह तरीका कितना आसान है ऐसी कितनी ही बाते हैं जो इनके जीवन में रोज घटती हैं जिनको यह जानते हैं अनभव करते हैं पर उनको कभी गंभीरता से नहीं लेते अनदेशक को चाहिए कि वे एक ऐसे वातावरन का निर्मान करें जिसमें यह स्वयम से प्रश्न कर सकें और इस्तिती की गंभीरता को समझ सकें ताकि इन में जागरूपता और आत्मबल बढ़ाया जा सकें में बढ़न कर के एकोमाक तान प्रश्न में में जाला कि वे वे एतना अら Oh कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क अब देखो कुंदन भाईया पहले तुम्हें अपने खेत की मिट्टी की जाँच करवानी चाहिए अब कहा बताई दादा मिट्टी की जाँच कहा करवाई बड़ी-बड़ी इमारतन में बैठे बाबू हम छोटे आदमिन की बास सुनी हैं भाईया इसी बहुत सी संस्थाय है और उसके करमचारी हैं जो तुम्हारी मदद के लिए हैं फिर वो तुम्हारी बात क्यों नहीं सुनेंगे दादा हमका वह जाट डर लागत है वह बड़े बाबो काओं हम पर बिगड़ना जाए अरे भाईया भला वो लोग तुम पर क्यों बिगड़ने लगे वो तुम्हा अनुदेशिकों को चाहिए कि वे प्रतिभागियों को साक्षर्ता ग्यान देने के साथ साथ ऐसी शिक्षा भी दें जिससे उनमें आत्मसम्मान बढ़ सके वे दूसरों पर निर्भर ना करें अपनी बात बिना किसी हिचके चाहट के दूसरों से इस पश्च रूप से कह सक कुसम बहन अरे गीता तुम हाँ मैं आव आओ बैठो बैठो बहन कल तुम केंदर पर क्यों नहीं आई तुम तो जानती हो गीता ए घर के सारे लोग छोटी छोटी सा बाते मुझ से ही पूछते हैं मेरी राय लेते हैं और जो मैं कहती हूँ न वही करते हैं हाँ घर पे तो आपके बगर चल ही नहीं सकता है अब तुम ही बताओ ना गीता केंदर में छोटी छोटी बातों के लिए सब के सामने नीचा देखना पड़ता है हाँ दीदी घर वाले तो आपकी बहुत ही इज़त करते हैं और वो सरोज कल की लड़की मास्टर नहीं के तरह पढ़ाती है हमसे भईया इस अब नहीं होता है लो वो आ रही है नमस्ते दीदी नमस्ते कल आप केंदर पर नहीं आई सोचा आप से जाकर मिल लो आपकी तबेत ठीक है न हाँ तबेत ठीक है अब तो सरोज तुम जानती ही हो दीदी को घर पर कितना काम करना पड़ता है हम साफ साफ कह देते हैं सरोज कि तुम मास्टर नी की तरह हमको पढ़ाती हो यूँ हमका अच्छा नहीं लागत है अच्छा तो ये बात है दीदी दीदी आप हमसे उम्रे में काफी बड़ी है आपकी घर में आपका मान समान भी ज़्यादा है और आप मुझसे ज़्यादा कुछ चानती है अगर आप थोड़ा बहुत बढ़ लिख लेंगी तो इसमें आपकी का बढ़ावा होगा और दीदी आप मुझसे बड़ी हैं बड़ी ही रहेंगी प्राडों का अपने परिवार के साथ जीवन गुजादने का अपना एक अलग धंग है शिक्षा द्वारा हमें उनके जीवन में रहन सहन के स्तर में उनके व्यक्तित्व में निखार लाना है उन्हें ऐसी शिक्षा दी जाए कि वे अपने जीवन को सरलता पूर्वक गुजार सकें अन्मदेशक को चाहिए कि वे उन्हें ऐसी शिक्षा दे कि वे अपने जीवन के मूल्यों को पहचान सके भाईयों, हमने शायद अपने केंदर का स्थान बदल दिया है इसलिए आज बाखके लोगों को आने में देर हो रही है तो पढ़ाई शुरू करने से पहले आईए हम लोग कुछ बाचित करते हैं अपने में अपने में अस्पाताल नहीं है अच्छा तो ये बताओ अस्पाताल ना होने से हमें क्या-क्या परिशानियां होती है दवा नहीं मिलती है हाँ, हाँ, कुछ और और अस्पताल ना होने से ऐसा है भईया कि घर में कोई बीमार पड़ जाता है तो उसके लिए हमको हाँ हाँ बोलो बोलो उसके लिए रूप क्यों गए ऐसा भईया दवाईया नहीं मिलती है अच्छा और कुछ अब क्या बता है भईया प्रहण अपने अनभाव से बहुत कुछ जानते हैं पर अपनी बात कहने की शमता उनमें नहीं है वे शब्द तो जानते हैं उनका अर्थ भी समझते हैं पर किस प्रकार अपनी बात कहनी चाहिए ये नहीं कर पाते इसके लिए अनुदेशक को चाहिए कि वो प्रतिभाग्यों से शब्दों की पहचान करवाए, उनका प्रयोग बताए, ताकि वो अपनी बात को स्पर्ष्ट और प्रमबद धंग से कह सकें इसके लिए समय समय पर प्रतिभाग्यों से समुख चर्चा करवाए क्यों अनुदेशक जी, क्या आप जानते हैं, प्रावड अपने भावव्यत क्यों नहीं कर पाते हैं जी नहीं, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ अच्छा ये क्या लिखा है जरब बताईए तो का हूँ? आपने कैसे पहचाना? जी पर गर्ग ये ही चिन है, जिसकी आवाज काम है ये हमें बच्पन से सिखाई गए है इसकी पहचान भी कराई गई है पर तब हमारे पास इसका अनभव नहीं था प्रावडों के पास इसका अनभव है वे इसकी आवाज को जानते हैं पर इसके अक्षरों को नहीं पहचानते अनुदेशक को चाहिए कि वे आवाज के द्वारा शब्द और अक्षरों की पहचान करवाए ये अक्षर चिंध या आकार इनको दिया जाता है प्रतिभागी जब इनको पहचानने लगता है इनको समझने लगता है तब वे अपनी बात को अधिक आसानी से सरलता पूरवक बिना किसी हिचके चाहट के कह सकता है लिख पढ़ सकता है जो उसका व्यक्तित बनाने में सहायता करता है हाँ तो भाईयों, आज हम सभी लोग मिलकर एक कहानी कहेंगे उस कहानी के शुरुवात मैं करूंगा और उस कहानी को आगे बढ़ाने का जिम्मा आप सभी लोगों का है आप सब लोग उसे मिलकर आगे बढ़ाए में और उसे खत्मी आपी लोग करना है तो कहानी के शुरुआत मैं करता हूँ कहानी इस तरह है कि किसी गाउं में मोहन नाम का एक लड़का रहता है उसकी शादी उसी गाउं की राधा नाम की एक लड़की से हो गई चार साल के बाद दहज ना मिलने के कारण मोहन ने राधा को छोड़ दिया अब आप बढ़ाए इस कहानी को आगे उदास राधा अपने बच्चे के साथ अपने माबाप के साथ रहने रही राधा के पडोस मा किसन रहत रहे वह की दो भाई और एक बहन रहे वह की मा बहुत बीमार रहत रहे राधा ने किसन की मा और उसके परिवार के सदस्यों की खुब सेवा थी किसन की मा ने सोचा क्यों न राधा को अपनी बहु बना ले और ये बात उसने अपने भाई से कही किसन के मामा और समाज के लोग नाराज हो गए क्योंकि जादी का बंधन, राधा का बच्चा और दूसरी शादी समाज को मंजूर नहीं थे समाज के कहने पर किशन की मान ने गौँ छोड़ दिया लेकिन राधा को अपनी बहु बनाया और उसके बच्चे को बाप का नाम भी दिया प्रतिभागियों के बेवहार को उनके मूले किस प्रकार प्रभावित करते हैं अनुदेशक सोचने विचारने के लिए प्रोधसाहित करें प्रतिभागियों से समूह में रचनात्मक कारे करने को प्रेरित करें ताकि वे अपने जीवन के मूल्यों को पहचान सकें उनमें परिवर्तन ला सकें अच्छा भाईया लोगों अब आप लोग अपनी किताबें पंद करने में अब आप से कुछ और बात करना चाहिए अच्छा तो ये बदाईया आप लोग अपने इस गाउं में आने जाने का रास्ता कैसा है अरे भाईया बहुते खराब है क्यों? अरे कुछ पोछाओ नहीं ओ बर्तात में तो औरो जएदा खराब हुई जाते तो क्या हम लोग अपनी कच्छी सरक की जगे पक्की सरक नहीं बनवा सकते है परधान जी कोशिश तो कर रहे थे पर पता नहीं क्या हुआ तो आप लोगों ने परधान जी से नहीं पूछा तो भाई हम लोग अप परधान जी से कैसे पूछ सकीते है भाई क्यों नहीं पूछ सकते हैं या इमा विका का सकत हैं भाईयों गाओं के प्रधान जी और विभागों के अन्य अधिकारी गणा सब आप लोगों की सेवा के लिए हैं अगर आप उन लोगों से प्रशन नहीं करेंगे तो आपको जवाब कहां से मिलेगा देश के हर नाग प्रवाद के उच्छ अधिकारियों से भी पूछताज कर सकते हैं समझ गए ना आप लोगों को शिक्षा देने के साथ साथ उनको कानूनी अधिकारों का भी ज्यान कराना होगा इतना ही नहीं इन अधिकारों को पाने के लिए उनमें नई चेतना जागरती और आत्मविश् इश रूप से ध्यान रखना है कि हमारे किसी भी बेवहार से उन्हें आघात ना लगे और उनमें हीन भावना ना पन पे वे निरक्षर हैं पर अनुभवी और जानकार हैं अनुदेशक को चाहिए कि उनकी मानसिक्ता को समझें समांता का बेवहार करते हुए उन्हें तब ही लाएं जिससे प्रोडों का सरवांगीन विकास हो सके क्योंकि उनके विकास से परिवार का परिवार से गाउं का और गाउं के विकास से ही सारे देश का विकास संभव है प्रोडों की समस्याओं और आवशिक्ताओं को समझें प्रोडों की मानसिक्ता को समझ कर उनके साथ व्यवहार करें प्रोडों में चेतना जागरूकता आत्मविश्वास पैदा करें प्रोडों को अपने व्यक्तित्व का विकास करने में सहायता दें शिक्षर सामगरी के प्रयोगदारा प्रोडों में व्यवारिक दक्षिता बढ़ाने का प्रेत्न करें प्रोडों को उनके कानूनी अधिकारों का ग्यान दें साक्षर्टा अर्जित करने में प्रोडों की प्रगती मुल्यांकन के संबंध में प्रवर्तन करें प्रोडों के अंदर ऐसी सूज उत्पन्न करें कि वे अपनी समस्याओं का समाधान स्वयम कर सकें मंधिकार को क्यों धिकारे मंधिकार को क्यों धिकारे अच्छा है कि दीब जलाएं दीब से दीब जलता ही रहेगा सीखा है जो सब को सिखाएं वयम पड़े औरों को पढ़ाएं अपना जीवन सभल बनाएं मंधिकार को क्यों धिकारे अच्छा है कि दीब जलाएं दीब जलाएं दीब जलाएं दीब जलाएं दीब जलाएं